नमस्कार हमारे चैनल में आप सबका स्वागत है ये देख लिजे ये सवाल किया गया है कि जो है फीट गुनिया से कैसे जमीन माप कर सकते हैं इसको देख लिजे यहाँ पर ये फीट गुनिया है इसका ज़री पहचान करना चाहते हैं आप तो देख लिजे यहाँ पर लिखा है 330 फूट बराबर एक इंच इस तरह से आपको लिखा हुआ मिलेगा या तो आप जो है मार्केट में जाएंगे फिट गुनिया चाहिए कहेंगे तो आपको इस तरह से मिल जाएगा और यहां पर देख लिजिए इसे भी जानना बहुत जरूरी है 16 इंच बराबर एक मिल इस आप से जानेंगे और जो है 330 फिट बराबर एक इंच इस तरह से लेकिन इस नक्सा से आप जो है 32 इंच बराबर एक मिल को भी माप सकते हैं बहुत ही असानी से जैसा भी नक्सा बना हो लेकिन अधिकतर जो है 16 इंच बराबर एक मिल से बना है तो यह 16 इंच बराबर एक मिल से बना है तो हम लोग जो है यह जो खंड दी आ गया है इसमें इस खंड में हमको डिभाइड करना है कि एक खंड बराबर कितना फीट होगा कितना फीट लंबाई होगा जैसे हम यदि एग छोटा खंड एक खंड मापेंगे तो एक खंड बराबर कितना फीट होगा, इसको जानने के लिए हम 16 इंच बराबर एक मिल से भाग गुड़ा करके जानेंगे कि एक खंड बराबर कितना फीट होगा और ये बड़ा खंड देख लिए यहां से ये जो है बड़ा खंड बराबर कितना फूठ होगा इसको भी देख लिए ये जो यहां पर है ये बड़ा खंड यहां से यहां तक कितना फूठ होगा और यहां तक भी कितना फूठ होगा इसे जानेंगे हम लोग पूरा वीडियो में बने रहें इसको जानेंगे पूरा वीडियो को देखेंगे हमारे चैनल का तो आपको जो है ये भूमाप के लिए आपको खोजना नहीं पड़ेगा आप बसरते गड़ीत में थोड़ा सा ध्यान देजिए ये पांचवी कक्षा आठी कक्षा दस्वी के गड़ीत को थोड़ा सा अध्यान कर लिजिए असानी से जानेंगे कोई बड़ा बात नहीं है ज्यादा अध्यान करने का जरूरत इसमें नहीं पड़ता है आप बस देख लिजिए यहाँ पर हम लोग जानेंगे 16 इंच बराबर एक मिल 16 इंच बराबर एक मिल लिकलेजे 16 इंच बराबर एक मिल यह दखी 16 इंच बराबर एक मिल होता है और एक मिल बराबर इसको हमारी इस चैनल में बताया गया है एक मील बराबर 80 जरीब होता है इसको नोट कर लिए अब बताया भी गया है कई वीडियो में बताया गया है एक मील बराबर 80 जरीब होता है अब इसे भी बताया गया है कि एक जरीब एक जरीब बराबर एक 64 खूट होता है कितना होता है? 64 फूट होता है एक जरीद बराबर ये 16 इंच बराबर एक मिल को जान रहे हैं कि एक खंड में कितना फूट होगा तो एक जरीद बराबर 64 फूट यहां है और एक मिल में कितना फूट एक मिल बराबर असी गुड़ा 64 कर दीजे बराबर होगा 5280 फूट लंबाई का होगा इतना फूट लंबाई का होगा 16 इंच बराबर 5280 फूट यदि नक्सा को आप यहां से यहां से यहां तक आप माप लिये हैं 16 इंच तो आपको जमीन में 5200 फीट आपको चलना पड़ेगा विस्तर से मीटर से टेप से नापते हुए आप जो है 5200 फीट आपको चलना पड़ेगा ठिक किलियर होगा इतना अब हम विशी को आगे बढ़ाते हुए हम जानेंगे और डिभाइट करेंगे एक खंड में कितना फूठ होगा ठिक एक खंड में कितना फूठ होगा 16 से भाग कर दिखे तो बराबर 330 फूठ यह देख लिए 330 फूठ यह सिद्ध हो गया 330 फूठ बराबर एक इंच तो यहां पर लिख लिए एक इंच बराबर 330 फूठ यह किलियर हो गया कितना एक इंच बराबर 330 फूठ दो इंच का निकालना है तो दो से गुड़ा कर दिगजे दो इंच बराबर एक छे सो 60 फूठ होगा 200 नमशुन और 2-6 दो तिया 6 इस प्रकार से जो है 2 इंच बराबर पर कितना होगा ये 660 फुट होगा इसको ध्यान दिजिए इसको पिछला वीडियो में भी बताया गया है कि 2 इंच बराबर 660 फुट होगा अब 660 फुट को हम जो है ये जो है इसकेल के अनुसार हम लोग इसको डिभाज करेंगे एक खाना के अनुसार यहाँ पर और एक चीज देख लेजिए ये जो है जब इंगलिस मेजरमेंट है तो गज और फरलाग को भी देख लेजिए एक फरलाग थोड़ा सा आगे देख लेजिए ये एक फरलाग बराबर 220 गज होता है एक फरलांग बराबर 220 गज और एक मील इसको भी देख लिए जानकारी रहेगा एक मील बराबर एक मील बराबर होता है आठ फरलांग ये देख लिए आठ फरलांग एक मील बराबर आठ फरलांग और एक फूट एक फूट देख लिए इंच को पड़ रहे हैं इसलिए हमको जानना जरूरी है एक फूट बराबर 12 इंच और एक गज बराबर तीन फूट होता है ये देखें इस तरह से लंबाई होता है अब हम लोग इस केल गुनिया को देख लेते हैं भाग करके जानेंगे कि जो है एक खाना है इसमें ये जो छोटा खाना बड़ा खाना में कितना फूट होगा इसको जानेंगे हम लोग तो हमने यहाँ पर निकाला है दो इंच बराबर 606 फूट दो इंच बराबर 606 फूट कोई दिक्कत नहीं होगा इसको ध्यान से दिखिए दो इंच बराबर 606 फूट होता है करी गुनिया में भी और कहीं यहाँ पर भी दो इंच बराबर 606 फूट ही होगा देख लिजिए 16 इंच बराबर 1 मिल के हिशाब से नक्सा बना है तो इतना ही होगा दो इंच बराबर 660 फूट ओ इस थिर है ठिक अब यह है करी गुनिया इसमें जो है दो इंच का है तो लगभा एकदम मालूम नहीं है जानते नहीं है तो इसमें जो है मिलान कर लिजिए कि दो इंच कहां तक होता है तो इसमें यहां तक होता है दिख लिजिए एक, दो, तीन, यह चार, पांच, छे, साथ, आठ, नव, यह दस, यह ग्यारा, यह बारा, यह तेरा लगभाग यहां तक जो है लगभाग 13 बड़ा खंड बराबर 2 इंच होता है तो 660 फूट है यह दिख लिजिए 2 इंच बराबर 660 फूट है और यह 13 खंड है एक खंड में छोटा खंड कितना है लिख लिजिए तेरा बड़ा खंड तेरा बड़ा खंड ठिक तेरा बड़ा खंड यहां से यहां तक तेरा बड़ा खंड है और इसके बीच में कितना है एक दो तीन चार पांच 5 छोटा खंड है इसलिए 13 गुड़ा 5 बराबर 13 पचे 65 छोटा खंड होगा यह देख लिजिए 13 पचे 65 छोटा खंड है यहां तक लगभग जो है 13 बड़ा खंड में कितना होता है दो इंच और दो इंच बराबर कितना है 660 फूट देख लिजिए इसको भाग करेंगे तो कितना फूट होता है एक खंड में इसको जानेंगे रियल नहीं आएगा रियल को भी हम लोग इसको जानेंगे देख लिजिए यहां पर 660 बटे 65 इसको भाग करेंगे तो यह 10 दसमलो एक पांच चार इस तरह से आता है भाग करके देख लिजिए यह 10 दसमलो के बाद और भी आता है 660 भागे 25 यह देख लिजिए एक पांच इस तरह से दसमलो के बाद आता है तो यह जो है कोरेक्ट नहीं बैठता है हमको 10 फिट कोरेक्ट बैठाना है एक खंड में एक छोटा खंड में तो देख लिजिए कैसे करते हैं हम लोग इसको प यह देख लिजिए हम यहां पर 13 भी खंड में 65 भी खंड में 65 भी खंड जोड देते हैं यहां से देख लिजिए यह जो खंड को जो है पलस कर देते हैं तो बराबर होता है 46 ठीक ए 66 खंड से हम लोग भाग करके निकालेंगे कि एक छोटा खंड में कितना फूत होगा देखे लिजिए 660 बटे च्यार साथ एक च्यार साथ एकम च्यार साथ तो ओवान नौ जीरो बचा है तो यह जो है 10 फूत होगा कितना फूत होगा 10 फूत यह जो है कोरेक्ट है देख लिजिए 2 इंच कहां पर हो रहा है यह देखिए यह 13 बड़ा खंड और यह जो है यहां 64 छोटा खंड बराबर 2 इंच तो हम लोग जो है यह 44 छोटा खंड लेने पर दो इंच छोटा है अधा जो है आप जो है एक खंड बराबर एक खंड एक खंड या एक सूता भी कह सकते हैं इसको एक सूता बराबर यह जो है 10 फूत आप पिये जमील को नक्सा में यदि आपका मातर जो है छोटा एक खंड है छोटा जमीन है तो आप जो है दस फुट माप सकते हैं अब जानेंगे इसको और थोड़ा सा आगे बढ़ा के जानेंगे देख लिजिए फूरा विडियो को देखें एक छोटा खंड बराबर दस फूरा लिख लिजिए एक छोटा खंड बराबर दस फूरा तो बड़ा खंड देख लिजिए यहां से यहां तक इस तरस से तो बड़ा खंड बरा खंड बराबर बरा खंड में छोटा कितना खंड है एक दो तीन चार पांच खंड है पांच गुरा दस कर दिजिए बराबर पचास फूरा खंड होगा कितना होगा पचास फूरा इस तरस से आप बड़ा खंड बराबर आप पचास फूरा प्यें नक्सा में यदि एक बड़ा खंड है तो आपको पचास फूरा जमीन को मापना पड़ेगा देख लिजए थोड़ा सा हम लोग माप Acts कर देख लेते हैं पीश्त्रा से आपका प्रोट है मान के चलिए ये देखिए प्रकार से आपका Plot है पीश्त्रा से नक्सा बना हुआ है इस प्रकार से तो हम लोग इसको देख लेजे ये पलोट जो है कितना इस तरह से ये देख लेजे नक्सा मिलान कर लेजे इस तरह से गुनिया को नक्सा से ये देखिए ये जो है यहाँ पर जो है ये इसको मान के चलिए ये जो है एक, दो, तीन, चार चार बड़ा खंड है कितना है चार चार गुड़ा पचास बराबर पंचाओं को 20 200 फूट इस पलाट का लंबाई हुआ कितना हुआ 200 फूट हुआ इस पलाट का लंबाई कितना हो गया 200 फूट अब हम जो है इधार से माप लेते हैं, ये देख लेगे, इधार से भी देख लेगे, इधार से इसके लंबाई को देख लेते हैं, माप लेते हैं, ये सीधा करके, और इसको बड़ा कर देते हैं, बड़ा था तो, ये देख लेगे, ये जो है, आज आता है ये, यहां पर देख लिजिए इसको थोड़ा सो मेचिंग कर लेते हैं यहां से यदि आप मापते हैं देख लिजिए तो एक दो तीन चार यह भी जो है चार बड़ा खंड है अभी इतना जो है इसको जूम करने पर यह भी चार बड़ा खंड हो गया चार गुड़ा पचास बराबर दो सो फूट हुआ यह भी कितना हुआ दो सो फूट यह भी हो गया अब हम अब हम जो है इसका छेत फ़ल निकालेंगे इस पलाट का तो देख रिज्य कितना होता है लंबाई गुड़ा चवड़ाई कर दिज्ये यानि कि 200 गुड़ा 200 बराबर होगा 200 गुड़ा 200 200 सूनम सून कर दिज्ये 200 सूनम सून 200 दुना 400 यह देखिए यह जो है 40,000 ओवर्ग फुट हुआ कितना सीधे ओवर्ग फुट में निकलाता है इस मुनिया से डारेक जो है ओवर्ग फुट में निकलाया अब यह 40,000 ओवर्ग फुट हुआ अब इसको आप डिसमिल में जानना चाहेंगे 40,000 को तो फटाफट में किल्कुलेट कर देजे 40,000 भागे 435.6 कर देजे भागे कर देजे 435.6 तो यह बराबर हो जाता है 91.8 दो डिसमिल इस परकार से जो है असानी से निकाल सकते हैं इजी तरीका से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब केजे विडियो को सेर केजे धन्यवाद